प्रश्नकर्ता का नाम अश्मित है। पूछ रहे हैं, आचार्य जी प्रणाम। आप बताते हैं कि माँ की ममता नवजात बच्चे की सुरक्षा के लिए होती है और जानवरों में दिखता भी है कि जैसे जैसे नवजात बच्चे बड़े होने लगते हैं माँ के भीतर से ममत्व खत्म होने लगता है, लेकिन इंसान के साथ ऐसा नहीं दिखता। मेरी माँ तो काफ़ी मोह में नज़र आती हैं, जबकि मुझे अब उनसे कोई शारीरिक सुरक्षा नहीं मिलती। इस ममता का क्या कारण है?
इस ममता का कारण ये है कि हमें जो चीज़ मन की ऊंचाइयों से मिलनी चाहिए, चेतना की ऊंचाइयों से मिलनी चाहिए, उसे हम वहीं खोजते रह जाते हैं जहाँ से मन की शुरुआत हुई थी। मन की शुरुआत होती है शरीर से। शरीर ना हो तो चेतना होने वाली नहीं। पर चेतना जैसे जैसे सशक्त होती है, आगे बढ़ती है, उसे शरीर को छोड़ करके अपना असली ठिकाना तलाशना होता है। शरीर को छोड़ करके, ये छोड़ने में लगता है डर। तो नतीजा ये निकलता है कि उम्र बढ़ती जाती है लेकिन चेतना फिर भी शरीर से ही लिपटी रह जाती है। जैसे छोटा बच्चा हो कोई, वो अपने पाँव का अंगूठा चूसे, कोई बात नहीं, लेकिन वो बड़ा होकर के भी अपने पाँव का अंगूठा चूसे तो बड़ी भद्दी बात है ना। हम में से ज़्यादातर लोग ऐसा ही भद्दा जीवन बिताते हैं। कुछ काम शरीर की कुछ अवस्थाओं में ठीक होते हैं, बल्कि शोभा देते हैं। वो काम शरीर की उम्र बढ़ने के साथ, माने चेतना की उम्र बढ़ने के साथ पीछे छूट जाने चाहिए। लेकिन मैंने अभी बड़ी भारी मांग रख दी। मैंने कहा शरीर की उम्र बढ़ने के साथ माने चेतना की उम्र बढ़ने के साथ। मैंने मान ही लिया कि शरीर की उम्र बढ़ने के साथ चेतना की उम्र भी बढ़ती ही है। ज़्यादातर लोगों में ऐसा होता नहीं, तो उनके शरीर की उम्र बढ़ती जाती है, चेतना की उम्र बच्चों जैसी ही रह जाती है। तो फिर वो बढ़ी हुई उम्र में भी हरकतें वही कर रहे होते हैं जो हरकतें उन्हें बहुत पीछे छोड़ देनी चाहिए थी समय में।
माँ अगर चैतन्य होगी तो जैसे जैसे बच्चे की उम्र बढ़ती जाएगी वैसे वैसे वो उससे शारीरिक मोह कम करती जाएगी और उसकी यानी बच्चे की आंतरिक उन्नति के लिए तत्पर होती जाएगी। पर माएँ ज़्यादातर चैतन्य होती नहीं, तो जो काम पशुवत होता है वो तो सब माएँ कर लेती हैं, क्योंकि वो करने के लिए आपको कोई योग्यता नहीं चाहिए। वो तो आपके पास एक महिला का शरीर है तो वो काम अपने आप हो जाएगा, वो काम अपने आप हो जाएगा क्योंकि वो काम बिना मेहनत के हो जाता है। आपके पास महिला का शरीर है तो आप में ममता अपने आप उठेगी, लेकिन आप ममता से आगे जा करके अपने बच्चे के लिए एक एक पथ प्रदर्शक बन सकें, उसके लिए माँ को मेहनत करनी पड़ती है। वो मेहनत माँ करती नहीं, आमतौर पर राजी नहीं होती, तो वो कहाँ अटकी रह जाती है? फिर ममता में ही अटकी रह जाती है। बात समझ रहे हो? नए तल पर माताएं आमतौर पर प्रवेश करती ही नहीं, क्योंकि नए तल पर प्रवेश करना श्रम का और साधना का काम है। तो वो जो पिछला तल है जो उन्हें बहुत पीछे छोड़ देना चाहिए था, वो पिछला तल ही घसीटता आगे बढ़ता रहता है। पांच की उम्र में आप अपने बच्चे के लिए हम्म कुछ खाने पीने को लेके उसके पीछे पीछे दौड़ रही हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। हमारे यहाँ पे गौरैया है, अभी उसका एक छोटा सा बच्चा हुआ है, गौरैया उसका बड़ा ख्याल रख रही है, खाना वाना भी उसको खिला देती है, उसे भी आजकल उड़ने की ट्रेनिंग दी जा रही है, बड़ा प्रशिक्षण रहता है उसका, ऐसे उड़ो ऐसे उड़ो, ये सब चल रहा है, ये ठीक है। लेकिन इंसान में और पशु या पक्षी में अंतर होता है ना। गौरैया का काम अपने बच्चे के साथ दो हफ्ते का है बस, उसके बाद बच्चा अलग गौरैया अलग, दोनों एक दूसरे की कोई खबर नहीं लेंगे। इंसान में नाता लंबा चलना है। अभी जो नाता लंबा चलना है वो तो लंबा चलना ही है, सवाल ये है कि वो लंबा कैसे चलना है। उसको लंबा ऐसे चलना होता है कि आरंभिक चरण में वो जो रिश्ता है इंसानी माँ इंसानी बच्चे का, उसको वैसा ही होना होगा जैसा पशुओं में होता है।
क्यों? क्योंकि बच्चे को वही चीज चाहिए। पशुओं में भी माँ बच्चे को पकड़े अपना घूमती रहती है जब बच्चा बहुत छोटा रहता है। बिल्ली को देख लो, चाहे चिड़िया को देख लो, किसी को देख लो। तो इंसानों में भी वो करना ही पड़ेगा, क्योंकि बच्चे को भी शारीरिक सुरक्षा की ज़रूरत है। तो माँ उसको अपना साथ में लेकर घूमेगी जैसे बंदरिया घूमती है, वो आवश्यक है, वो ठीक है। लेकिन उसके बाद जो रिश्ता रहना है उसमें माँ को बंदरिया समान बच्चे को लपेट के नहीं घूमना है, बल्कि बच्चे के लिए प्रकाश बनना है, बच्चे के लिए लगभग गुरु बनना है। अब यहां पर गड़बड़ हो जाती है, क्योंकि ज्यादातर माओ ने गुरु बनने की योग्यता अपनी जिंदगी में हासिल ही नहीं की होती, उन्होंने बस बच्चा पैदा कर दिया। अभी उनमें गुरु बनने की या मार्गदर्शक बनने की कोई योग्यता ही नहीं थी, बच्चा बस पैदा हो गया यूं ही अंधेरे में, अज्ञान में, कई बार तो संयोग से ही पैदा हो गया, बस ऐसे ही पैदा हो गया बच्चा। अब बच्चा पैदा हो जाता है, वहां तक तो फिर भी सब ठीक चलता है जहां तक मां को बच्चे का पालन पोषण पशुवत ही करना था, जो कि लगभग पांच साल सात साल की बात है, वहां तक तो फिर भी ठीक चलेगा, फिर भी ठीक, एकदम ठीक नहीं। लेकिन उसके बाद अब मां को बच्चे का, मैं दोहरा के कह रहा हूं, मां को बच्चे का प्रकाश बनना होता है, वो माएँ बनी नहीं पाती। तो प्रकाश की कमी को कौन सी चीज भरे रहती है फिर? ममता। वो रिश्ता जो रोशनी का होना चाहिए था, वो रिश्ता बना रह जाता है ममत्व का। बच्चे को रोशनी नहीं मिल पाती मां से, तो फिर बच्चा बड़ा भी नहीं हो पाता। वो पच्चीस साल का हो गया है, पैंतीस साल का हो गया है, माँ उसके पीछे पीछे दूध का गिलास लिए ही घूम रही है। ये कौन सा रिश्ता है? और एक ऐसा पूत जना है जिसके पीछे आज तक दूध का गिलास लेके घूम रही हो। हम्म इसी में एक आज सवाल आया हुआ है, निशा यादव का है, वो पूछ रही हैं सर आपको मैटरनिटी वार्ड से क्या प्रॉब्लम है? तो जो सवाल चल रहा है वो इसी में जुड़ जाता है। हम्म वो पूछ रही हैं कि आपको प्रसूति गृह से, मैटरनिटी वार्ड से क्या समस्या हो गई? यही समस्या है कि आप बहुत जल्दी से पहुंच जाती हैं वहां पर, बिना तैयारी के। मैं शारीरिक तैयारी की बात नहीं कर रहा, शारीरिक तैयारी में तो इतना काफ़ी होता है कि आपकी उम्र अट्ठारह या इक्कीस साल हो, इतने चल जाता है, कानून आके आपको नहीं रोकेगा। आप अगर अट्ठारह वर्ष की हैं और आप मैटरनिटी वार्ड पहुंच गई तो कानून कुछ गलत नहीं हो गया। धर्म भी आके आपको नहीं रोकेगा अगर आप वहां प्रसूति गृह में पहुंची हैं और कहती हैं कि बच्चा तो मेरे पति का ही है, तो धर्म को कोई आपत्ति नहीं होगी, समाज को भी कोई आपत्ति नहीं होगी। कानून बस ये देखता है कि अट्ठारह की है या नहीं, धर्म और समाज बस ये देखते हैं कि आपका बच्चा आपके पतिदेव का है कि नहीं। लेकिन अध्यात्म कुछ और पूछता है निशा। अध्यात्म पूछता है कि अभी तुमने कोई आंतरिक योग्यता भी अर्जित करी थी मां बनने की, या बस यूं ही गर्भ खड़ा कर लिया? मजाक है क्या? अज्ञान में किसी को जन्म दे देना किसी की हत्या करने बराबर अपराध है। और आज दुनिया जितनी पीड़ा से गुजर रही है उसकी बहुत बड़ी वजह ही यही है कि हम में से ज्यादातर लोगों का जन्म ही अज्ञान में होता है। सुनने में ही पता नहीं कैसा लगेगा, लेकिन सच्चाई है तो कह देता हूं, हम में से ज्यादातर लोगों को पैदा होना ही नहीं चाहिए था। ज्यादातर लोगों को हम बस यूं ही पैदा हो गए और यूं ही पैदा होकर के बस यूं ही भुगते जा रहे हैं। बेंगलोर में शिविर था, वहां से मैं वापस आया तो हवाई अड्डे पर रुके सुबह सुबह, वहां पर कॉफ़ी पीने लगे और उसके ठीक सामने एक खिलौनों की दुकान थी, एयरपोर्ट की बात कर रहा हूँ। और वहाँ पर तीन चार जवान लड़के लड़कियाँ थे, ऐसे ही बीस बाईस अट्ठारह पच्चीस ऐसे ही रहे होंगे। और वो क्या कर रहे थे, मेरे पास समय बहुत था तो मैं आराम से बैठ करके वहाँ पर देख रहा था उनको। वो बच्चों के खिलौने लेकर के खेल रहे थे।
वो वहाँ बच्चों के खिलौने लेकर खेल रहे थे। क्यों खेल रहे थे? ताकि आते जाते लोग उन्हें खिलौनों से खेलते देखें तो आकर्षित हो जाएं। मैं उन्हें घंटे भर देखता रहा, वो घंटे भर यही करते रहे। और उन्होंने एक एक यूनिफॉर्म पहन रखी थी उस स्टोर की, तो चारों पांचों जो खेल रहे थे उन खिलौनों से वो एक जैसे लग रहे थे। एक था जो एक घंटे तक मेढक उछालता रहा बस। ये एक जवान आदमी है जिसको पैदा करके इस हालत में छोड़ दिया गया है कि वो मेंढक उछाल रहा है। एक लड़की थी, उसने एक प्लास्टिक का बैट पकड़ रखा था, उस बैट से एक बॉल बंधी हुई थी लंबी सी डोरी से, वो उसको ऐसे ऐसे उछाल रही थी, उछाल रही थी और उछालती ही गई, उछालती ही गई। आप इसलिए पैदा करते हैं बच्चे, क्या करेंगे ये पैदा हो करके और बड़े हो करके? इतनों के लिए रोजगार तो छोड़ दो, हवा पानी अन्न भी है इस दुनिया में। इसलिए मुझे मैटरनिटी वार्ड से समस्या है। और निशा जी, मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा है कि बच्चे बिल्कुल ही ना पैदा हों। अगर एक जोड़ा एक बच्चा पैदा करे तो चलेगा, लेकिन एक में आपका मन कहाँ भरता है? दो, चार, और वो जो एक है जिसको मैं कह रहा हूं कि चलेगा, वो भी तब आना चाहिए जब पहले मां और बाप दोनों आंतरिक रूप से बिल्कुल तैयार हो, सक्षम हो उस बच्चे को दुनिया में लाने के लिए। और जब तक आप पूरे तरीके से तैयार नहीं है तब तक एक बच्चा भी मत लेकर के आइए। या अपने खाने को होता नहीं है और बच्चा पैदा कर देते हो। ये हुई बाहरी योग्यता की बात। और जहां तक आंतरिक योग्यता की बात है, अपना जीवन अंधेरे में डूबा हुआ है, आदतों में डूबा हुआ है, कोई आंतरिक मजबूती अपने भीतर है नहीं, छोटी छोटी बात पर डर जाते हैं, अच्छे बुरे सही गलत की कोई समझ नहीं है जीवन में। आंतरिक तौर पर ऐसा हाल है, जो चाहता है वो प्रभावित कर लेता है। और ऐसी आंतरिक स्थिति के साथ आप बच्चा पैदा कर देते हो, या आप गुनाह कर रहे हो उस बच्चे के साथ।
जो भी लोग गृहस्थी बसाने और फिर गृहस्थी बढ़ाने की तैयारी में हो, हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, अपने आप से ईमानदारी से एक बार पूछ लीजिएगा, क्या आपने काबिलियत पैदा कर ली है? आप सक्षम हैं, तैयार हैं, दोनों तरीके से, बाहरी तरीके से भी और भीतरी तरीके से भी। बाहरी तरीके से आपके पास कम से कम कुछ न्यूनतम आर्थिक संसाधन होने चाहिए बच्चे का पोषण करने के लिए, उसको शिक्षा देने के लिए वगैरह वगैरह। ये बाहरी पात्रता हुई। और आंतरिक योग्यता क्या हुई? आंतरिक योग्यता ये हुई कि आपको यकीन है कि आप जीवन को समझते हो, आपको यकीन है कि आप जन्म और मृत्यु को समझते हो, आप जानते भी हो कि दो शरीरों में क्यों इतनी चाहत रहती है एक तीसरा शरीर उत्पन्न कर देने की, आप ये सब बातें समझते हो। दुनिया में जो किताबें पढ़ने लायक है उनमें से कुछ भी किताबें आपने पढ़ी हैं, अध्यात्म का अ भी जानते हो। ये बातें आंतरिक योग्यता प्रदर्शित करती हैं। जब आप एकदम निश्चित हो जाओ कि आप में बाहरी योग्यता भी है और आंतरिक योग्यता भी है, तब बच्चा पैदा कर लेना। और तब भी पैदा करना तो मैं सुझाव यही दूंगा कि एक ही करना। इस पृथ्वी पर अब गुंजाइश नहीं है भाई, आप नहीं समझ रहे हो बात को। हम आठ सौ करोड़ हो चुके हैं, इतने लोगों के खाने को खाना नहीं है, सांस लेने को हवा नहीं है, पीने को पानी नहीं है, रहने को जगह नहीं है, चलने को सड़क नहीं है। उस बच्चे को अगर खाना देना है तो उसको खाना भर देने के लिए जंगल काटने पड़ेंगे, न जाने कितनी प्रजातियां खत्म करनी पड़ेंगी। उस बच्चे को अगर कहीं बसाना है, उसे घर देना है, तो उसे घर देने के लिए भी जितने संसाधन चाहिए उतने अब इस पृथ्वी पर हैं ही नहीं। तो मैं कई दृष्टियों से बात करके बोला करता हूं। मैंने कहा माँ बाप की बाहरी तैयारी, मैंने कहा माँ बाप की आंतरिक तैयारी, और फिर मैंने चर्चा करी पृथ्वी की और संसाधनों की और पर्यावरण की।
इसी पे एक फॉलोअप आ गया अभी जस्ट। आचार्य जी, क्या बच्चा पैदा करने का भी कोई ऊंचा उद्देश्य संभव है?
देखिए, ऊंचा उद्देश्य तो संभव हो सकता है कि अगर आप कहें कि मैं बच्चा जो पैदा कर रहा हूँ वो मेरा एक महत अभियान होगा, एक ग्रैंड प्रोजेक्ट होगा, और उस बच्चे को मैं लाइट ऑफ the world, विश्व के प्रकाश के रूप में बड़ा करूँगा। ये सब हो तो सकता है सैद्धांतिक रूप से, थ्योरेटिकली, पर ऐसा कर पाने के लिए माँ बाप में उतनी योग्यता, समझ और संघर्षशीलता होनी चाहिए ना।